Hello students, welcome to definitesuccess Pathshala. मैं rupali mam आज लेकर आई हूँ class 10th के लिए। तो ध्यान रखिए, class 10th वाले स्टूडेंट्स के यहाँ जितना भी आप जब class 10th में आओगे तो आप ये चीज़ समझो कि यहाँ पर दो कोर्स चलते हैं। तो आपके पास अगर बुक है क्षितिज और कृतिका तो इसका मतलब है कि आप कोर्स ए में हैं, और आपके पास अगर बुक है स्पर्श और संचयन तो इसका मतलब है कि आप कोर्स बी में हैं। तो अभी हम आपके लिए लेकर आए हैं कोर्स ए, जैसे कि इसके दो Chapter हम करवा चुके हैं, आज हम लेकर आए हैं थर्ड Chapter. तो कोर्स बी वाले स्टूडेंट्स बिल्कुल भी खफा नहीं हों, उनका भी मैं बहुत ही जल्द उनकी स्पर्श बुक स्टार्ट करूंगी, क्योंकि हम एक साथ दो दो चीज़ें तो नहीं कर सकते ना। तो मैं चाह रही हूँ कि हमारा कोर्स ए फिनिश हो जाए, फिर मैं कोर्स बी भी शुरू करूँगी। लेकिन मेरा ये प्रॉमिस ज़रूर है कि मैं इस सेशन में कोर्स बी कंप्लीट ज़रूर करा दूँगी, और वो भी टाइमली, ठीक है, ये मैं प्रॉमिस कर रही हूँ। तो चलिए चलते हैं आज के Video की तरफ। आज का Video जैसे कि मैंने बोला कि class 10th hindi course A के स्टूडेंट्स के लिए है। तो आपके पास दो बुक्स हैं, तो हमने शुरू करी है अपनी पहली बुक, वो है क्षितिज भाग 2। ये बुक हमारी दो खंडों में विभक्त है, काव्य खंड और गद्य खंड। तो सबसे पहले यहाँ पर इस बुक में शुरू होता है काव्य खंड। तो काव्य खंड का हम प्रथम अध्याय करा चुके हैं, द्वितीय अध्याय करा चुके और अब हम आ गए हैं तृतीय अध्याय में। तो आप सभी को पता है, पहला अध्याय था सूरदास जी के पद, दूसरा अध्याय था राम लक्ष्मण परशुराम संवाद, और तीसरा हमारा अध्याय है आत्मकथ्य। ये एक कविता है जिसे लिखा है जयशंकर प्रसाद जी ने, ठीक है। अब जयशंकर प्रसाद जी ने, आपने आत्मकथ्य जैसा शब्द शायद पहले ना सुना हो, आत्मकथा जरूर सुना होगा। तो ये आत्मकथ्य क्यों कहा गया? अब कोई भी लेखक या कवि अपनी अगर आत्मकथा लिखता है तो वो तो बहुत बड़ी हो जाती है, होती है कि नहीं होती है? तो यही हुआ भाई, आत्मकथा जो है देखकर हमारे जयशंकर प्रसाद जी के मित्रों ने बोला कि ये आप क्यों नहीं अपनी आत्मकथा लिखते हैं? तो जयशंकर प्रसाद जी बोले कि भाई हमारे जीवन में ऐसा कुछ हुआ ही नहीं है, कुछ ऐसी चीज़ें हैं ही नहीं कि हम उन्हें आत्मकथा का रूप दे सकें और लोग उससे प्रेरणा ले सकें, तो इसलिए वो आत्मकथा लिखने के लिए मना करते हैं। अब आत्मकथा ना लिखने के रीजंस देते हुए और उनके जीवन में जो कुछ भी चीज़ें हैं उनको बहुत ही शॉर्ट फॉर्म में बताते हुए उन्होंने ये पूरी कविता लिखी थी। अब जैसे कथा का, कहानी का कथ्य होता है ना, हम लोग लिखते हैं ना, इंट्रो लिखते हैं, उसी तरीके से यहाँ पर उन्होंने अपने जीवन का एक कथ्य हमारे सामने प्रस्तुत कर दिया है, ये रीज़न देते हुए कि मुझे आत्मकथा नहीं लिखनी। तो समझ गए ना क्या है ये। तो चलिए इसके detailed explanation पे चलते हैं। detailed explanation का मतलब है कि हम सबसे पहले देखेंगे हमारे जयशंकर प्रसाद जी का जीवन परिचय, फिर उनकी कुछ रचनाएं, फिर इस पाठ की रूपरेखा यानी इस पूरी कविता की रूपरेखा कि आखिर इस कविता की प्लॉटिंग क्या है, क्यों ये कविता लिखी गई और इसका क्या सारी चीज़ें इसके अंदर हैं। फिर उसके बाद हम कविता देखेंगे, उसकी हम लाइन वाइज व्याख्या करेंगे, अर्थ करेंगे और सार करेंगे। तो इस तरीके से हम पूरा detailed explanation देने वाले हैं आपको आज, ठीक है। शुरू करें। सबसे पहले हमारे जो कवि हैं जयशंकर प्रसाद जी, उनका हम जीवन परिचय, मतलब आपको जो चीज़ें ज़रूरत है हमने सिर्फ उतनी ही दी है, उससे ज़्यादा हमने आपको देने की कोशिश नहीं करी है कि आप बहुत ज़्यादा उलझो। हम्म, तो जितना हमको ये लग रहा है कि हाँ हमारे एग्जाम्स में आ सकता है, वो सारी चीज़ें हम आपके सामने लाए हैं। देखिए क्या है, इनका जन्म अट्ठारह सौ नवासी यानी कि 1889 में वाराणसी ही में हुआ था। काशी के प्रसिद्ध क्वींस कॉलेज में वे पढ़ने गए। तो ध्यान रखिए, वाराणसी, बनारस, काशी एक ही है, ठीक है, अलग-अलग नहीं है। अगर ये नाम थोड़े से अलग भी होते हैं तो आप इनमें कंफ्यूज नहीं होइएगा। तो इनका जन्म हुआ वहीं काशी बनारस में, और फिर उसके बाद काशी के ही क्वींस कॉलेज में ये पढ़ने लगे, परंतु स्थितियां अनुकूल न होने के कारण आठवीं से आगे नहीं पढ़ सके। अब उनकी पारिवारिक स्थितियां ऐसी थी, आर्थिक स्थिति ऐसी थी कि वो एट्थ क्लास से आगे नहीं पढ़ सके। अब बताइए, एट्थ क्लास तक उन्होंने पढ़ा, लेकिन इतने बड़े कवि, हम्म, तो देखिए यहाँ पर क्या है, उनके अंदर करने की चाह थी, तो उस चाह को उन्होंने बरकरार रखा। हम्म, बाद में घर पर ही संस्कृत, हिंदी, फारसी का अध्ययन किया। छायावादी काव्य प्रवृत्ति के प्रमुख कवियों में एक थे। इनकी मृत्यु सन 1937 में हुई। तो यहाँ पर क्या देखिए, एट्थ क्लास के बाद वो आगे नहीं पढ़ पाए, लेकिन बाद में उन्होंने खुद अपनी मेहनत से संस्कृत, हिंदी और फारसी का अध्ययन किया। ये नहीं था कि चलो हमारी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है, स्कूल नहीं जा सकते तो हम पढ़ाई छोड़ दें, नहीं, उन्होंने अपने आप ही इसको मेहनत करके, भाई आजकल के तो समय में गूगल है, हम सारी चीज़ें देख के उसको पढ़ सकते हैं, उस समय तो नहीं था तो, लेकिन तब भी उन्होंने मेहनत करी और वो पढ़े और आगे बढ़े। छायावादी कवियों में इनका नाम आता है और इनकी जो मृत्यु है वो हुई है 1937 यानी कि 1937 में, ठीक है, समझ गए आप लोग। अब इनकी हम कुछ रचनाओं पर आ जाते हैं। देखिए इनकी सबसे पहले हम देख रहे हैं कुछ काव्य कृतियां। इन्होंने काव्य और गद्य दोनों में काम किया है। तो ये इनकी पहली काव्य कृतियां क्या हैं? चित्राधार, कानन कुसुम, झरना, आंसू, लहर और कामायनी, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं नाटक। अब कौन कौन से नाटक लिखे इन्होंने? अजात शत्रु, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त और ध्रुव स्वामिनी, ये इनके प्रमुख नाटक रहे, ठीक है। अभी आप लोग जब आगे इलेवेंथ में जाएंगे, ट्वेल्थ में जाएंगे, तो ट्वेल्थ में भी इनकी जो चंद्रगुप्त और स्कंदगुप्त जो दो नाटक हैं, इनमें जो कुछ गीत हैं, ठीक है, कार्नेलिया का गीत है, है और देवसेना का गीत है, ये दो गीत जो हैं इन्हीं नाटकों से लिए गए हैं।
फिर आ जाते हैं उपन्यास है कंकाल, तितली और ईरावती, या उपन्यास मतलब नॉवेल जो है। फिर इनकी कहानी संग्रह है जिसमें इनकी बहुत सारी कहानियां हैं। तीन कहानी संग्रह हैं, आकाशदीप, आंधी और इंद्रजाल, सॉरी दो हैं। तो कौन सी? आकाशदीप, आंधी और इंद्रजाल, ये दो इनकी जो है वो कहानी संग्रह हैं। तो ये इनकी कुछ कृतियां हैं जो मैंने आपको बता दी, इन्हें ध्यान से देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा ताकि आप अच्छे से इनको समझ सकें, ठीक है। अब हम आ जाते हैं इस पूरी कविता की रूपरेखा पर। आखिर इस कविता को लिखने के पीछे का रीज़न क्या है, क्यों ये कविता लिखी गई है, क्या चीज़ें हैं, सारी चीज़ें सबसे पहले समझते हैं। देखिए, मुंशी प्रेमचंद के संपादन में निकलने वाली तत्कालीन पत्रिका हंस में आत्मकथा विशेषांक के हेतु सुप्रसिद्ध छायावादी कवि जयशंकर प्रसाद से भी आत्मकथा लिखने के लिए कहा गया। अब क्या हुआ, हम सभी मुंशी प्रेमचंद जी को जानते हैं, उनके संपादन में एक पत्रिका निकलती थी हंस। तो उस हंस पत्रिका में बहुत ही प्रसिद्ध प्रसिद्ध कवियों की आत्मकथाएं निकलती थी, छापी जाती थी। तो जयशंकर प्रसाद जी से भी अनुरोध किया गया कि आप भी अपनी आत्मकथा लिखिए ताकि हम इसे हंस पत्रिका में प्रकाशित कर सकें। लोगों के कहने पर भी वे आत्मकथा लिखना नहीं चाहते थे क्योंकि उन्हें अपने जीवन में ऐसा कुछ विशेष नजर नहीं आता था जिसे वे दूसरों के सामने रख सके। अब देखिए, जयशंकर प्रसाद जी से कहा गया आत्मकथा लिखिए, तो उन्होंने कहा कि मेरे जीवन में ना कोई ऐसी चीज़ घटित हुई है, ना मेरे पास ऐसे कुछ अनुभव हैं, ना कुछ इतना कुछ खास हुआ कि मैं ये आत्मकथा लिखूं। क्योंकि भाई अगर हम आत्मकथा लिखते हैं तो क्या होगा, आत्मकथा लिखने से होगा कि दूसरे उसको पढ़ें और पढ़ने के बाद उससे प्रेरणा लें। लेकिन मेरे जीवन में कुछ ऐसी चीज़ें घटती ही नहीं हुई, कुछ हुआ ही नहीं है कि जिसे लोग पढ़ें और अनुभव प्राप्त करें। तो वो मना कर देते हैं कि नहीं, मैं आत्मकथा नहीं लिखूंगा। इस असहमति के तर्क यानी कि विचार से पैदा हुई कविता आत्मकथ्य। अब यहाँ पर क्या हुआ, उन्होंने मना तो कर दिया कि भाई हम आत्मकथा नहीं लिखेंगे, लेकिन तब भी उनके मित्रों ने इस चीज़ के लिए प्रेशराइज किया कि नहीं आप लिखिए। तो उन्होंने फिर उस आत्मकथा एक तो नहीं लिखना, कहते हैं ना कि हम अगर लिखते हैं तो हमारे ऊपर कुछ दबाव होते हैं कि आखिर हम क्यों लिख रहे हैं। एक तो हमारा मन करता है हम इसलिए लिखते हैं, या बाहर से कोई हमें प्रेशर देता है इसलिए हम लिखते हैं। ये जो प्रश्न है ना कि आखिर हम क्यों लिख रहे हैं, ये इस पे पूरा एक पार्ट है आपके पास आगे जिसे मैं पढ़ाऊंगी, ठीक है। मैं क्यों लिखता हूँ, ये कृतिका बुक में है आपके पास में पार्ट, तो आगे उसे भी पढ़ाऊंगी। तो अभी मैं आपको इनिशियल बता देती हूँ कि जब कोई भी कवि या लेखक लिखने के लिए उसे लिखना होता है तो उसके दो रीज़न होते हैं। या तो उसने कुछ खुद इतना अनुभव किया हो कि वो अपने को मजबूर हो जाए कि नहीं इसे हम लिख दें, नहीं तो कुछ बाहरी दबाव होते हैं, जैसे उनके, जैसे यहाँ पर इनके मित्र हैं ये प्रेशर डाल रहे हैं। कुछ आर्थिक दबाव होता है कि भाई जो कवि या लेखक होते हैं उन्हें भी अपना जीवन यापन करने के लिए कुछ पैसे की ज़रूरत होती है, तो ये लिख कर पैसा कमाते हैं, वो आर्थिक दबाव होता है। नहीं तो जिस पत्रिका या समाचार पत्र के लिए वो काम कर रहे हैं उनके संपादक होते हैं कि नहीं सर आप कुछ लिख दीजिए, तो ये होते हैं बाहरी दबाव। तो इस समय जयशंकर प्रसाद जी के ऊपर बाहरी दबाव पड़ रहा था, यानी कि उनके मित्र जो हैं वो प्रेशराइज कर रहे थे, नहीं आप आत्मकथा लिखिए। अब उन्होंने बहुत मना किया कि भाई हम आत्मकथा नहीं लिखेंगे। तब उन्होंने क्या किया कि वो उन्होंने अपनी बात भी रखी और अपने मित्रों की बात भी रखी। उन्होंने आत्मकथा नहीं लिखी, उन्होंने एक कविता लिख दी। कौन सी कविता लिख दी? आत्मकथ्य। तो इससे उनको मित्रों की बात भी रह गई, जहाँ पर उनके जीवन का थोड़ा सा परिचय भी हमें मिल जाएगा और वो पूरी आत्मकथा लिखने से भी बच गए। ठीक है, तो इसी तरीके से उत्पन्न हुई ये कविता आत्मकथ्य। ये कविता पहली बार वर्ष 1932 में हंस में आत्मकथा विशेषांक में प्रकाशित हुई थी। तो अब ये जो आत्मकथ्य कविता लिखी गई, क्योंकि हंस पत्रिका में क्या होता था, बहुत प्रसिद्ध लेखकों की और कवियों की आत्मकथा छपती थी, तो उसी में 1932 में इनकी ये कविता आत्मकथ्य प्रकाशित हुई थी। कवि ने इस कविता को छायावादी शैली में लिखा है। कवि ने अपने मनोभावों को व्यक्त करने के लिए खड़ी बोली तथा ललित सुंदर व नवीन शब्दों का प्रयोग किया है। अभी जब हम लोग कविता कविता पढ़ेंगे ना, तो आप इसमें खड़ी बोली देखेंगे, नए नए शब्दों का इस्तेमाल देखेंगे जो आपने कहीं नहीं देखा। गागर रीति, सीवन उधेड़ना, ये सारे कुछ शब्द ऐसे हैं जो हमने पहले इस जो है किसी भी कविता में नहीं देखे। हम्म कवि ने इसमें स्वयं को एक साधारण व्यक्ति माना है जिसमें ऐसा कुछ भी महान एवं रोचक नहीं है जिससे लोग प्रेरित हों और सुख प्राप्त कर सके। यह दृष्टिकोण महान कवि की विनम्रता को प्रदर्शित करता है। तो देखिए, जयशंकर प्रसाद जी बहुत ही साधारण व्यक्तित्व वाले व्यक्ति थे। तो ये जो उनका साधारण व्यक्तित्व है, ये वाकई आप अभी जब कविता पढ़ेंगे ना तो उनकी इस कविता में आपको साफ तौर से झलकेगा कि उनके अंदर कोई मतलब, जैसे तो बहुत सारे कवि होते हैं अपने बारे में बहुत सारी चीज़ों को कहना या बताने का प्रयत्न करते हैं, लेकिन यहाँ पर क्या है, वो बहुत साधारण व्यक्तित्व वाले व्यक्ति, बहुत ही मतलब आ, क्या कहते हैं ना, सॉफ्ट हार्टेड। तो जो उनकी चीज़ें हैं, जो चीज़ें उन्होंने महसूस करी हैं, उसको जस का तस उन्होंने बताने का प्रयत्न भी किया है।
अब हम आ जाते हैं इस कविता पे। अब कविता लंबी है, हम एक ही बार में नहीं समझा सकते, तो इस पूरी कविता को हमने तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया है। तो पहला काव्यांश हम देख रहे हैं, फिर उसके बाद हम उसका भावार्थ देखेंगे, फिर उसका सार देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे पास पहला काव्यांश क्या है? मधुप गुनगुनाकर कह जाता कौन कहानी अपनी यह, मुरझाकर गिर रही पत्तियां देखो कितनी आज घनी, इस गंभीर अनंत नीलिमा में असंख्य जीवन इतिहास है, यह लो करते ही रहते अपने व्यंग व्यंग मलिन उपहास है, तब भी कहते हो कह डालूं दुर्बलता अपनी बीती, तुम सुनकर सुख पाओगे देखोगे यह गागर रीति। तो अब देखो मेन आपको प्लॉट समझ में आ गया है ना कि उनके मित्र उन्हें प्रेशराइज कर रहे हैं कि आप आत्मकथा लिखो, मगर जयशंकर प्रसाद जी का कहना क्या है कि मैं आत्मकथा नहीं लिखना चाहता क्योंकि मेरे जीवन में ऐसा कुछ है ही नहीं। क्योंकि कथा लिखने का तात्पर्य क्या है कि मेरे जीवन में कुछ ऐसा घटित हुआ हो जिससे दूसरे लोग प्रेरणा ले सके, लेकिन मेरे जीवन में कुछ नहीं है, इसलिए मैं नहीं लिखना चाहता, इसीलिए वो कह रहे हैं। अब यहाँ बोल रहे हैं मधुप, मधुप मतलब क्या हुआ? भौरा। अब यहाँ पर उन्होंने अपने हृदय को, अपने हृदय को क्या बताया है? मधुप बताया है, ठीक है। मधुप गुनगुनाकर कह जाता कौन कहानी अपनी है, यानी कि मेरा हृदय जो है वो गुनगुनाकर मुझे पिछले समय में ले जा रहा है। अब देखिए मेरे जो पास्ट की जितनी भी चीज़ें हैं वो कहाँ हैं? मेरे हृदय में है। कहाँ है? मेरे हृदय में है। अब क्या उन्होंने जब शुरू करा तो उन्होंने सबसे पहले ये बोला कि मेरा जो ये हृदय है ये गुनगुनाकर अपनी कहानी कहने लगा, क्योंकि उनके मित्रों ने कहा कि आत्मकथा लिखो, तो आत्मकथा लिखने के लिए मुझे कहाँ जाना पड़ेगा? अपने पास्ट में जाना पड़ेगा। तो अब पास्ट में जब हम जा रहे हैं तो मेरा हृदय वो सारी कहानियां निकाल के मेरे सामने गुनगुनाकर अपनी कहानी कह रहा है, क्योंकि मैं अपने पास में गया हूँ। तो वो अब मेरी मेरी कहानी मुझे कौन सुनाएगा? मेरा हृदय सुनाएगा, क्योंकि मेरे साथ जो कुछ घटित हुआ है वो मेरे हृदय में है। तो वही चीज़ इन्होंने बोला कि इन्होंने हृदय को एक भौरा कहा है और वो कह रहे हैं कि वो भौरा रूप जो हृदय रूपी जो भौरा है वो गुनगुनाकर मेरे अतीत की कहानी मुझे सुनाता है, यानी कि मैं अपने पास्ट को याद करता हूँ। सिंपलाइज सिंपलाई एकदम करेंगे इसको अगर हम सिंपल वे में तो क्या बोलेंगे कि हृदय मुझे अपने पास्ट में लेकर जा रहा है। अब आते हैं, मुरझाकर गिर रही पत्तियां देखो कितनी आज घनी। अब कोई भी पेड़ होता है, अब लिटरली जो चीज़ लिखी है पहले इसका अर्थ समझिए। पेड़ होता है, पेड़ में जो पत्तियां पुरानी हो जाती हैं वो मुरझाकर पीली होकर गिर जाती हैं। तो उसी तरीके से इन्होंने बताया कि इस संसार में ना जाने कितने लोग हैं कितने सारे लोग हैं जो अब पुराने हो गए, अर्थात जिनका जीवन काल पूर्ण हो गया है और अब वो मृत्यु को प्राप्त हो गए हैं। अब इसका, इस लाइन का मतलब हम अभी दूसरी लाइन में जब पहुंचेंगे तो आप इसे कनेक्ट कर पाओगे, ठीक है। तो मुरझाकर गिर रही पत्तियां देखो कितनी आज घनी, यानी कि कहने का तात्पर्य है वो बहुत सारे लोग जो हैं अब अपना जीवन काल समाप्त कर कर मृत्यु को प्राप्त हो रहे हैं। कौन लोग? इस गंभीर अनंत नीलिमा में असंख्य जीवन इतिहास है। तो इन्होंने कहा इस गंभीर अनंत नीलिमा में, यानी कि इस पूरे संपूर्ण संसार में ना जाने कितने असंख्य जीवन इतिहास, जीवन इतिहास का मतलब आत्मकथाएं। तो अब ये दोनों लाइन को मैं कनेक्ट कर रही हूँ, ध्यान दीजिएगा। मैंने दोनों की आपको अलग-अलग अर्थ बता दिया है कि इस पूरे संपूर्ण संसार में ना जाने कितने जीवन इतिहास है, यानी कि जित कितनी आत्मकथाएं लिखी गई हैं। तो वही चीज़ ये कह रहे हैं कि इस पूरे संसार में ना जाने कितने लेखक और कवि रहे हैं जिन्होंने बहुत सारे जीवन इतिहास लिखे हैं, जो अब अपनी जीवन काल को पूर्ण करके मृत्यु को प्राप्त हो चुके हैं। समझ में आया ना कि यानी कि इस पूरे संसार में बहुत सारी आत्मकथाएं ऑलरेडी मौजूद हैं और उनको लिखने वाले जो लोग हैं वो अपने जीवन काल को पूर्ण करके मृत्यु को प्राप्त हो चुके हैं। अब आगे बढ़ते हैं। यह लोग करते ही रहते अपने व्यंग मलिन उपहास। तो अब क्या होता, जो इन लोगों ने जो आत्मकथाएं लिखी हैं, जो लोग अब मृत्यु को प्राप्त हो गए हैं और जो अपना जीवन इतिहास लिख चुके हैं, अपनी आत्मकथाएं लिखी लिख चुके हैं, उन लोगों की आत्मकथाओं को पढ़कर ना जाने कितने लोग जो हैं उनके जीवन पर उपहास करते रहते हैं, उनका मजाक बनाते हैं। क्योंकि आत्मकथा लिखने का मतलब ये नहीं होता कि हमारे जीवन में जो सारी चीज़ें अच्छी अच्छी घटित हुई हैं हम सिर्फ उन्हें ही लिखें। क्योंकि आत्मकथा लिखने का मतलब ये होता है कि मेरे जीवन में मेरे साथ अगर धोखा हुआ है तो मुझे वो भी लिखना पड़ेगा, मैंने कुछ गलत किया है तो मुझे वो भी लिखना पड़ेगा, मैं मेरी अपनी जो कमजोरियां हैं मुझे वो भी लिखनी पड़ेंगी। सिर्फ ये नहीं कि मेरी ताकत, मेरी अच्छाइयाँ यही, मेरी बुराइयां भी, मेरे साथ धोखे, दुर्बलताएं, कमजोरियां सब कुछ लिखनी पड़ती हैं। तो जब ऐसी आत्मकथाएं लिखी जाती हैं तो जाहिर सी बात है हम जब किसी दूसरे व्यक्ति की कमजोरी देखते हैं तो देख के हंसी ले, मजाक बनाते हैं, बातें करते हैं, यही होता है ना। तो वही इन्होंने कहा कि इस पूरे जीवन संसार में ना जाने कितने सारे लोग हैं जिन्होंने अपनी आत्मकथाओं को लिखा है और जो अब मृत्यु को प्राप्त हो गए हैं, और अब लोग जब उनकी आत्मकथाओं को पढ़ते हैं तो ना जाने कितने तरह के उपहास बनाते हैं, उनकी दुर्बलताओं, उनकी बातों को पढ़कर, उनकी आत्मकथाओं को पढ़ के ना जाने कितना उपहास करते हैं, कितना मजाक बनाते हैं।
तब भी कहते हो कह डालूं दुर्बलता अपनी बीती। अब जयशंकर प्रसाद जी अपने पास आते हैं, ये कहते हैं कि इतना सब कुछ देखने के बाद भी तुम कहते हो कि मैं भी आत्मकथा लिखूं, क्योंकि जब मैं आत्मकथा लिखूंगा तो मुझे अपनी दुर्बलताएं यानी कि अपनी कमजोरियां लिखनी पड़ेंगी, लिखनी पड़ेंगी ना। तो वही कहते हैं, क्या कहते हैं, तब तुम इतना इतना सब कुछ मैं तुमको बता रहा हूं, उसके बाद भी तुम मुझसे कहते हो कि मैं अपनी आत्मकथा अपनी दुर्बलताओं के साथ लिखूं, अपनी आप बीती, अपनी इन कमजोरियों को लिखूं। तुम सुनकर सुख पाओगे, देखोगे ये गागर रीति। और जब मैं अपनी ये आत्मकथा लिख दूंगा और तुम उसे पढ़ोगे तो तुम्हें आनंद मिलेगा। क्यों? क्योंकि मेरा जीवन पूरी तरीके से खाली है। गागर रीति का मतलब, गागर का मतलब जानते हो? गागर का मतलब होता है घड़ा, मटका जिसको बोलते हैं, और रीति का मतलब होता है खाली। अर्थात उनका जीवन में ऐसा कुछ भी घटित नहीं हुआ है जो दूसरों को प्रेरणा दे। हाँ, ऐसा कुछ ज़रूर है जिसको देखकर तुम, क्योंकि मैंने, अगर मैं अपनी दुर्बलताएं लिखूंगा तो क्या होगा, तुम पढ़ोगे और तुम्हें सुख का आनंद प्राप्त हो, सुख मिलेगा, तुम मजाक उड़ाओगे, उपहास करोगे और तुम देखोगे कि मेरे जीवन में ऐसा कुछ भी नहीं है, अर्थात मेरा जीवन पूरी तरीके से खाली है। ठीक है, तो ये रहा पूरा काव्यांश, मैंने आपको बताया। अब इसका अर्थ देखिए, सबसे पहले हम इसका भावार्थ पढ़ेंगे। क्या है इस कविता में कवि ने अपने अपने अपनी आत्मकथा ना लिखने के कारणों को बताया है कि आखिर वो क्यों नहीं लिखना चाहते। हम पूरी कविता की बात कर रहे हैं, ठीक है। कवि कहते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति का मन रूपी भौरा प्रेम गीत गाता हुआ अपनी कहानी सुना रहा है। झरती पत्तियों की ओर इशारा करते हुए कवि कहते हैं, आज असंख्य पत्तियां मुरझाकर गिर रही हैं, यानी उनकी जीवन लीलाएं समाप्त हो रही हैं। इस प्रकार अंतहीन नील आकाश के नीचे हर पल अनगिनत जीवन का इतिहास बन और बिगड़ रहा है। कहने का मतलब आप समझे ना कि बहुत सारे जीवन इतिहास हैं इसमें, जो अब अब वो लोग नहीं हैं, समाप्त हो चुके हैं लिखने वाले लोग। तो अब ऐसे बहुत सारे इतिहास बने जो आत्मकथा के रूप में लिखे गए हैं। इस माध्यम से कवि कह रहे हैं कि संसार में हर कुछ चंचल है, कुछ भी स्थिर नहीं है, या प्रत्येक व्यक्ति एक दूसरे के मजाक बनाने में लगे हैं। हर किसी को दूसरे में कमी नजर आती है, अपनी कमी कोई नहीं कहता। यह जानते हुए भी तुम मेरी आत्मकथा जानना चाहते हो। कवि कहता है कि यदि वह उन पर बीती हुई कहानी वह सुनाते हैं तो लोगों को उससे आनंद तो मिलेगा, परंतु साथ ही वह यह भी देखेंगे कि कवि का जीवन सुख और प्रसन्नता से बिल्कुल खाली है। तो मैंने बताया ना, गागर रीति, गागर रीति का तात्पर्य यहाँ पर क्या हुआ कि उनका जीवन जो है वो पूरी तरीके से खाली है। तो ध्यान रखिए कि ये जो कविता है ये द्विअर्थी कविताएं हैं।
जो लिखा गया है वो तो है ही, उसके पीछे वो क्या कहना चाह रहे हैं, जो आत्मकथा ना लिखने के कारण है, उनको वो इनडायरेक्टली बताने का प्रयत्न कर रहे हैं। अब इसी का आप सार देखो क्या दिया गया है। प्रसाद जी की कविता के प्रथम भाग में, यानी कि जो हमने पढ़ा, कवि ने अपने मन को भंवरे की संज्ञा दी है। हमने क्या बताया था, भंवरे की संज्ञा दी है, जो गुनगुनाकर पता नहीं क्या कहानी कह रहा है, यानी कि उनके पास की कहानी कह रहा है, जैसे जो उसे वो याद कर रहे हैं। वह ये नहीं समझ पा रहा है कि वह अपनी जीवन गाथा की कौन सी कहानी कहे, क्योंकि उसके समीप मुरझाकर गिरते हुए पत्ते जीवन की नश्वरता का प्रतीक हैं। ठीक इसी तरह मनुष्य का जीवन भी एक ना एक दिन समाप्त हो जाता है, जैसे बहुत सारे लोगों का है। यह नीला आकाश जो कि अनंत तक फैला हुआ है, उसमें असंख्य लोगों ने अपने जीवन का इतिहास लिखा है, जिसे पढ़कर कवि को ऐसा प्रतीत हो रहा है मानो उन्होंने स्वयं की आत्मकथा लिखकर खुद का मजाक उड़ाया है। यानी कि क्या है, उन लोगों ने अपनी आत्मकथा लिखी है और उसको पढ़ने वाले लोग क्या हैं, उसको पढ़कर उनका मजाक उड़ा रहे हैं और लोग इन्हें पढ़कर उन पर हंस रहे हैं। कवि अपने मित्रों से ये प्रश्न करने के लिए बाध्य हो जाता है कि क्या तुम भी यही चाहते हो कि मैं भी अपनी जीवन की सारी दुर्बलताएं लिख डालूं, जिन्हें पढ़कर तुम लोग मेरे जीवन की खाली गागर को देखकर मेरा मजाक उड़ाओगे। तो अर्थात क्या है कि जब मैं आत्मकथा लिख लूँगा तो उसमें मुझे अपनी कमजोरियां भी लिखनी पड़ेंगी, और जब मैं उन्हें लिख दूंगा और तुम देखोगे कि मेरा जीव जी जो जीवन काल अभी तक रहा वो खुशी और प्रसन्नता से पूरी तरीके से खाली है, तो और मेरी कमजोरियों को पढ़कर तुम्हें सुख का आनंद प्राप्त होगा। समझ में आया पहला काव्यांश? मैंने आपको व्याख्या भी बता दी, सब कुछ बता दिया। अब आते हैं दूसरे काव्यांश में, ठीक है, क्या दिया है? किंतु कहीं ऐसा ना हो कि तुम ही खाली करने वाले, अपने को समझो मेरा रस ले अपनी भरने वाले। यह विडंबना अरी सरलते हंसी तेरी ही उड़ाऊं मैं, भूले अपनी या प्रवंचना औरों की दिखलाऊं मैं। उज्जवल गाथा कैसे गाऊं मधुर चांदनी रातों की, अरे खिलखिलाकर हंसने वाली उन बातों की। मिला कहाँ वह सुख जिसका मैं स्वप्न देखकर जाग गया, आलिंगन में आते आते मुस्काया कर जो भाग गया। अब यहाँ पर देखिए, मैंने बताया था ना, वो अपने जीवन जो आत्मकथा नहीं लिखकर आत्मकथ्य लिख रहे हैं, यानी कि उनके जीवन में जो कुछ भी घटित हुआ है उसका उन्होंने इसमें ज़रूर थोड़ा ना थोड़ा चर्चा करी है। तो इस काव्यांश में वो क्या चर्चा कर रहे हैं, उनके जीवन में आया उनका प्रेम।
ठीक है, तो चलिए देखिए क्या दिया है। अब वहां तक उन्होंने क्या बताया था कि तुम सुख पाओगे देख कर मेरी गागर रीति, यानी कि मेरा जीवन सुख और प्रसन्नता से पूरी तरह खाली है और जब तुम इसको पढ़ोगे मेरी आत्मकथा को तो तुम मेरा मजाक उड़ाओगे। किंतु कहीं ऐसा ना हो कि तुम ही खाली करने वाले, अपने को समझो मेरा रसले अपनी भरने वाले। अब क्या हो कि एक तरफ तो तुम्हें मजा आएगा और कहीं ऐसा ना हो, कहीं ऐसा ना हो कि मेरी आत्मकथा को पढ़ने के बाद तुम्हें ये एहसास हो कि मेरे जीवन में जो इतने कष्ट तकलीफें जो आई हैं उसके लिए तुम खुद अपने आप को जिम्मेदार समझने लगो कि मतलब मैं जो मेरे जीवन में जो चीज़ें घटित हो रही हैं, जो कुछ है, वो कहीं मैं तुम मेरे ही कारण तो नहीं है, कहीं तुम अपने आप को ही दोषी ना मानने लगो। वही चीज़ है ना, तुम ही खाली करने वाले अपने को समझो, यानी कि मेरे जीवन में ये जो सुख नहीं आया, अच्छाइयाँ नहीं आई, प्रसन्नता नहीं आई, कहीं इसके लिए तुम अपने आप को ही जिम्मेदार ना ठहराने लगो। देखो क्या होता है, ये बात उन्होंने ऐसी क्यों कही, हमारे जीवन में सिर्फ हमारा परिवार नहीं, हमारे मित्र भी होते हैं। तो अगर हमारे पारिवारिक लाइफ ठीक नहीं चलती तो मित्र उसको कंपनसेट करने की कोशिश करते हैं कि अपने फ्रेंड्स को अच्छा फील कराने के लिए कोशिश करते हैं, उनके परिवार में अगर वो कुछ ठीक कर सकते हैं तो वो भी करने की कोशिश करते हैं। तो अब वो जब तुम मेरे मेरी आत्मकथा पढ़ोगे तो तुम्हें इस चीज़ का एहसास होगा कि मेरे जीवन में जो सुख और प्रसन्नता नहीं है तो उसके लिए कहीं तुम अपने आप को जिम्मेदार ना ठहराने लगो कि मेरे मित्र के जीवन में इतनी तकलीफें थी और हम सब लोगों ने ध्यान नहीं दिया। हम चाहते तो शायद तुम्हारे जीवन में वो सुख और प्रसन्नता अपनी तरफ से डाल सकते थे, या फिर हम जो है इतनी कोशिश करते कि तुम्हारे पारिवारिक संबंधों को सुधारने की कोशिश करते या तुम्हें कुछ सुख देने की कोशिश करते, लेकिन हम लोगों ने कोशिश नहीं करी। और इन सब चीज़ों के लिए कहीं तुम अपने आप को ही जिम्मेदार ना ठहराने लगो। तो वही चीज़ है, मेरा रसले अपनी भरने वाले, अर्थात कि तुम मैं तुम मैं हम लोगों ने अपनी तरफ ध्यान दिया और तुम्हारे जीवन की तरफ ध्यान न दिया, कहीं तुम अपने आप को ही गिल्टी फील ना करने लगो। हम्म फिर आते हैं, यह विडंबना अरी सरलते हंसी तेरी मैं उड़ाऊं। ठीक है, तो अब ये मेरी विडंबना है कि जब मैं आत्मकथा लिखूंगा तो मुझे ये भी मेंशन करना पड़ेगा कि भाई मैं अब जब मैं अपनी आत्मकथा लिखूंगी तो उसमें मैं अपनी मित्रों के बारे में भी तो लिखूंगी, तो फिर अगर मैं आत्मकथा लिखूंगी तो अब ये मेरी विडंबना अर्थात मेरी मजी मेरी मजबूरी हो जाएगी कि इसे भी मुझे आत्मकथा में लिखना पड़ेगा और मैं तुम लोगों की हंसी नहीं उड़ाना चाहता, यानी कि मैं अपने मित्रों की हंसी कि दूसरे लोग उनकी हंसी उड़ाएं मेरी आत्मकथा पढ़ के, ये मैं नहीं चाहता हूँ।
भूले अपनी या प्रवंचना औरों की दिखलाऊं मैं, यानी कि जब मैं आत्मकथा लिखूंगा तो उसमें मुझे सिर्फ अपने बारे में नहीं, अपने परिवार के बारे में, अपने मित्रों के बारे में, सबके बारे में मेंशन करना पड़ेगा। तो ये मैं नहीं चाहता। क्यों? क्योंकि मैं ये नहीं चाहता कि मुझे जिन लोगों ने धोखा दिया, जिन लोगों ने मेरा मजाक उड़ाया, मैं उनके बारे में भी लिखूं। मैं अपनी मजबूरी दिखलाऊं वो तो ठीक है, लेकिन आत्मकथा लिखने के साथ साथ मुझे औरों की दुर्बलताएं, उनकी दुष्टता को भी दिखलाना पड़ेगा। तो मैं ये प्रवंचना नहीं करना चाहता, मैं इस तरह के प्रोपेगेंडा का हिस्सा नहीं बनना चाहता कि मैं औरों के बारे में अपनी आत्मकथा में लिखकर उनकी हंसी उड़वाऊं। हम्म? उज्जवल गाथा कैसे गाऊं मधुर चांदनी रातों की। अब यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, अब यहाँ से वो अपनी प्रियतमा के बारे में बता रहे हैं। देखिए अभी उन्होंने क्या बताया, अपने जीवन आत्मकथा ना लिखने के कारण अपनी दुर्बलताएं बताई, अपने जीवन में आने वाले मित्रों या उन लोगों के बारे में जो लोग उन्होंने उनको धोखा दिया या उनके भोलेपन का फायदा उठाया, वो उनके बारे में नहीं लिखना चाहते, क्योंकि वो नहीं चाहते कि जग इन लोगों के बारे में पढ़कर उनके लिए बुरा भला कहे और मेरी कमजोरियों को जानकर मेरी हंसी उड़ाए। अब वो लिखना जा रहे हैं अपनी प्रियतमा के बारे में। अब उन्होंने यहाँ पर ये चीज़ मेंशन नहीं करी कि वो उनकी पत्नी थी कि प्रेमिका थी, बस ये है कि वो उसको बहुत प्यार करते थे। अब जब उसकी बात को हमें बताने जा रहे हैं तो उसे उन्होंने उज्जवल गाथा कहा। ध्यान रखिएगा, ये उज्जवल गाथा के ऊपर आपको कई प्रश्न पूछे जाएंगे आगे, तो बहुत ध्यान से इसको समझना। उज्जवल गाथा क्यों कही है? उज्जवल इसलिए कहा, उज्जवल का मतलब होता है सफेद, रोशनी। अब रोशनी हमें क्या करती है? प्रेरणा देती है। क्या करती है? प्रेरणा देती है कि हमें आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करती है। तो इनके जीवन में जो इनकी प्रेमिका रही है वो अब इनके साथ तो नहीं है, लेकिन इनके जीवन को आगे बढ़ने और उनके बचे कुचे जीवन में सुख देने के लिए ये इनको बहुत ही ज़्यादा प्रेरित करती है। तो देखिए क्या दिया है, उज्जवल गाथा कैसे कहूँ। तो वो अपनी उस प्रियतमा के की कहानी बताने के लिए वो बोलते हैं कि अब मैं क्या है उस उज्जवल गाथा को कैसे कहूँ मधुर चांदनी रातों की, अर्थात उन रातों की जो रातें उन्होंने अपनी प्रियतमा के साथ बिताई हैं। कैसे मैं अब, अब अगर आत्मकथा लिखूंगा तो उसकी भी तो बातें मुझे लिखनी पड़ेंगी कि नहीं लिखनी पड़ेंगी, तो मैं उन रातों की गाथा कैसे कहूंगा। अरे खिलखिलाकर हंसने वाली उन बातों की, मतलब उस वो रातें जो मेरी प्रियता मेरे साथ बिताती थी, हंसते खिलखिलाते चंचलता के साथ ना जाने वो रातें कैसे बीत जाती थी। मतलब वो, वो यादें उनके लिए बहुत ही ज़्यादा मायने रखती हैं। तो उन रातें, जब वो रातें उनकी प्रियतमा के साथ उनकी बीतती थी तो वो पूरी मतलब, अ, खिलखिलाते हुए हंसते हुए जो उनकी पूरी रातें बीत जाती थी उसकी गाथा वो कैसे सुनाएं।
मिला कहाँ वह सुख जिसका मैं स्वप्न देख कर जाग गया। अब उनको तकलीफ देखिए यहाँ पर क्या है कि वो रातें बहुत थी, लेकिन जब वो ये स्वप्न देखते थे कि मैं अपनी इस प्रियतमा के साथ सारा जीवन बिताऊंगा, सब कुछ करूंगा, ये सारी चीज़ें वो सोचा करते थे, लेकिन वो स्वप्न उनका पूरा नहीं हुआ। क्योंकि क्या हुआ, जब उन्होंने आंखें खोली तो उनका मतलब वो प्रियतमा के साथ उनका टाइम पीरियड बहुत कम रहा। अब उसका रीज़न क्या था वो हमें इसमें नहीं मेंशन है। वो बहुत कम समय के लिए उनके साथ रही, तो वही उन्होंने बोला आलिंगन में आते आते मुस्काया कर जब जो भाग गया, यानी कि उन्होंने जो सपने देखे थे अपने प्रियतमा के साथ अपने जीवन को बिताने के लिए, जब वो बहुत कम समय के लिए उनके साथ रही और जो है वो एक स्वप्न मात्र रही, क्योंकि कुछ समय के लिए थी। जैसे उन्होंने आंखें खोली, असलियत में आई और उन्होंने ये आलिंगन में आते आते मतलब कि बाहों में आते आते वो मुस्काकर कहीं भाग गई, अर्थात वो मेरे जीवन से बहुत ही जल्दी चली गई, यानी कि बहुत ही कम पीरियड के लिए वो मेरी लाइफ में रही हैं। अब देखिए इसका हम समझेंगे अर्थ, ठीक है। तो देखिए क्या है, कवि कहते हैं कि उनका जीवन स्वप्न के समान एक छलावा रहा है। जीवन में जो कुछ वो पाना चाहते थे वह सब उनके पास आकर दूर हो गया। यह उनके जीवन की विडंबना है। वे अपनी इन कमजोरियों का बखान कर जग हसाई नहीं कराना चाहते। वे अपने छले जाने की कहानी नहीं सुनाना चाहते, यानी कि जिन लोगों ने उनको छला है, उनकी उनकी कमजोरियों के कारण, उनकी सिधाई के कारण उन्हें जिन लोगों ने छला है, उन लोगों उन उनके बारे में वो अपनी आत्मकथा में बताकर जगहसाई नहीं कराना चाहते हैं। जिस प्रकार सपने में व्यक्ति को अपने मन की इच्छा वस्तु मिल जाने से वह प्रसन्न हो जाता है, उसी प्रकार कवि के जीवन में भी एक बार प्रेम आया था, परंतु वह स्वप्न की भांति टूट गया। यानी कि क्या हुआ, सभी के जीवन में प्यार आता है, तो उनके जीवन में भी वो प्यार आया था, लेकिन वो एक सपना मात्र था, यानी कि बहुत कम समय के लिए उनके साथ था। और जब वो ये सोच रहे थे कि अपनी उस प्रियतमा के साथ वो पूरा जीवन बिताएंगे, उसी वक्त वो उनसे जुदा हो गया। इसलिए उन्होंने बोला ना, आलिंगन में आते आते मुस्काया जो भाग गया, अर्थात जब वो सारे सपने बुनने लगे कि वो अपना जीवन इस प्रियतमा के साथ बिताएंगे, तभी जो है उनका ये सपना टूट गया, अर्थात वो प्रियतमा उनसे दूर हो गई। उनकी सारी आकांक्षाएं महज मिथ्या बनकर रह गई, चूंकि वह सुख का स्पर्श पाते पाते वंचित रह गए। इसीलिए कवि कहते हैं कि यदि तुम मेरे अनुभवों के सार से अपने जीवन का घड़ा भरने जा रहे हो, तो मैं अपनी उज्जवल गाथा कैसे सुना सकता हूँ। यानी कि देखिए, हम जब कोई चीज़ पढ़ते हैं तो हमें प्रेरणा प्राप्त होती है, तो वो यही कह रहे हैं कि मेरी आत्मकथा पढ़कर अगर तुम कुछ प्रेरणा लेना चाहते हो तो ऐसा तुम नहीं कर पाओगे, क्योंकि मेरे जीवन में कोई चीज़ें स्टेबल रही ही नहीं।
मेरे जीवन में जो लोग आए उन्होंने मेरी कमजोरी का, हर चीज़ का फ़ायदा उठाया, चले गए। मेरा, मेरा प्यार भी मेरे साथ काफ़ी समय तक नहीं रहा, वो भी मेरे से दूर होकर चला गया। हुँ? अब आ गए हम पाठ के सार पे। पाठ का अर्थ, इतना काव्यांश का अर्थ समझा ना। अब इसी काव्यांश का हम क्या करने जा रहे हैं, सार, सिर्फ इतने काव्यांश का क्या है देखिए। कवि ने जिन मित्रों ने आत्मकथा लिखने का आग्रह किया, उसने कवि कहते हैं कि मेरी आत्मकथा पढ़कर और मेरे जीवन की गागरी खाली देखकर कहीं ऐसा ना हो कि तुम खुद को मेरे दुखों का कारण समझ बैठो और यह सोचने लग जाओ कि तुमने मेरे जीवन रूपी गागर को खाली किया है। कहने का तात्पर्य क्या हुआ यहाँ पर, वही मैं आपको समझा रही हूँ कि ऐसा ना हो कि मेरे जीवन में जो जो दुख तकलीफें आई उसमें मेरे मित्रों ने मेरा साथ नहीं दिया उनके निवारण के लिए, तो कहीं इसके लिए तुम अपने आप को ही जिम्मेदार ना मानने लगो। कवि अपने बारे में बताता हुआ कहता है कि मेरा स्वभाव बहुत ही सरल है, इसी स्वभाव के कारण मुझे कई लोगों ने धोखा दिया जिससे मुझे कष्ट सहना पड़ा, परंतु इसके बावजूद भी कवि को अपने स्वभाव पर कोई मलाल नहीं है कि जो वो इतने सीधे रहे, सरल रहे, इस चीज को लेकर उनको कोई भी जो है गिला नहीं है कि मैं बहुत सीधा हूँ, सरल हूँ, गिला नहीं है कि मैं अच्छा, अगर हमको अगर मेरे इस सीधे स्वभाव की वजह से कोई छलेगा तो हम कहेगा अब हम सीधा ही छोड़ देंगे, लेकिन उन्होंने अपने उस स्वभाव को बदला नहीं है। वो अपनी आत्मकथा में इसका मजाक नहीं उड़ाना चाहते, यानी कि आत्मकथा लिखेंगे तो उनकी सिधाई का और वो जो लोग हैं जिन्होंने उनका छला है उनको मेंशन करना पड़ेगा, तो मैं वो ये सारी चीज़ें लिखकर उन लोगों का और अपने सीधेपन का मजाक नहीं उड़वाना चाहते हैं। ना वो अपनी भूलें बताना चाहते हैं और ना ही वो छल कपट गिनाना चाहते हैं जो उन्हें सहने पड़े। कभी वो रातों के हसीन लम्हे जो उन्होंने अपनी प्रेमिका के साथ बिताए थे, वो साथ में हंसकर की गई मीठी बातें आदि उनके निजी अनुभव हैं। भाई प्रेम की जो बातें होती हैं वो हर व्यक्ति की पर्सनल होती हैं, वो सबके सामने जग जाहिर नहीं करता है। तो वही कह रहे हैं कि वो हमारे बहुत ही निजी अनुभव रहे हैं। वो ये अनुभव कैसे और क्यों अपनी आत्मकथा में लिखकर लोगों को सुनाएं, ये तो उनके जीवन की पूंजी है और इस पर सिर्फ और सिर्फ उनका ही हक है। अब जो आ, होता है ना, जो क्या कहते हैं, हमारा प्यार होता है वो बहुत ही पर्सनल होता है, हम उसको सबके सामने सुनाकर जग जाहिर नहीं करना चाहते ताकि लोग उसे सुने और हंसी मजाक उड़ाएं, ठीक है। तो वो उनके अपने पर्सनल अनुभव है जो वो लोगों को नहीं बताना चाहते हैं।
कवि ने अपनी कल्पना का वर्णन करते हुए कहा है, मैंने जीवन भर जिन सुखों की कल्पना की और जिनके सपने देखकर मैं कभी-कभी जाग जाता था, उनमें से कोई भी सुख नहीं मिला। कवि ने जब भी अपने हाथों को फैलाकर अपनी प्रेमिका को अर्थात उन सुखों को गले लगाना चाहा, तब तब उनकी प्रेमिका मुस्काकर भाग गई। तो उन्होंने अपने जीवन के एकमात्र सुख को अपना वो प्यार माना और उन्होंने उसके साथ भी जब अपने जीवन को बिताने के लिए सोचा तो वो भी उनसे दूर चली गई। तो ये चीज़ भी वो बताते हैं कि मैं इनको कैसे सबके साथ साझा करूं। अब आते हैं हम अपने तीसरे काव्यांश या आखिरी काव्यांश पे, ठीक है। देखिए क्या है, अब ये जो काव्यांश है इसमें वो बताएंगे अपनी प्रेमिका की सुंदरता के बारे में, जो जिस जो उनके जीवन में काफी समय के लिए नहीं रही, बहुत ही कम टाइम पीरियड के लिए आई, उनकी सुंदरता के बारे में बताएंगे। देखिए क्या है, जिसके अरुण कोपलों की मतवाली सुंदर छाया में अनुरागनी उषा लेती थी जिन निज सुहाग मधुमाया में, उसकी स्मृति प्राथे बनी तखे थके पंथी की पंथा की, सीवन को उधेड़ कर देखोगे क्यों मेरी कंथा की। छोटे से जीवन की कैसे बड़ी कथाएं आज कहूं, क्या ये अच्छा नहीं कि औरों की सुनता मैं मौन रहूं। <coughs> सुनकर क्या तुम भला करोगे मेरी भोली आत्मकथा, अभी समय भी नहीं थकी सोई है मेरी मौन व्रथा। ठीक है, तो अब वो लास्ट में अपने निर्णय को भी सुनाते हैं और शुरू में वो क्या बता रहे हैं, अपनी प्रेमिका की सुंदरता के बारे में बता रहे हैं। ठीक है, शुरू करते हैं। जिसके अरुण कोपलों की मतवाली सुंदर छाया में, जिसके मतलब उनकी प्रियतमा के, अरुण मतलब लाल, कोपल मतलब गाल, की मतवाली सुंदर छाया में अनुरागनी उषा लेती थी निज सुहाग मधुमाया में। अब यहाँ पर उषा काल का मतलब पहले आप समझ जाओ, अनुरागनी उषा। अब यहाँ पर उषा का मतलब पहले मैं आपको समझाती थी तो ये सारी चीजें आपके लिए कनेक्ट करना आसान होगा। मैंने ये बता दिया कि उनकी प्रियतमा के गाल जो हैं वो लाल थे, अरुण कोपल। ठीक है, अब उषा काल क्या होता है, आप लोग अर्ली मॉर्निंग उठते हैं स्कूल जाने के लिए, आप लोग को पाँच साढ़े पाँच बजे उठना पड़ता होगा। तो आप लोग देखते हैं जब सुबह उठो और बिल्कुल अंधेरा हो उस टाइम पे उठना, ठीक है। फिर उसके बाद ईस्ट साइड यानी कि पूरे साइड में देखना कि धीरे धीरे जो है वो लालपन आना शुरू करता है। सूरज तो एकदम से नहीं निकलता है ना, सूरज तो बहुत बाद में निकलता है। उससे पहले क्या होता है, पूरब साइड में लौ लग जाती। लौ लगने का मतलब होता है क्या कहते हैं, लालिमा आना। सूरज आने से पहले लालिमा आती है, वो करीबन 15-20 मिनट जो है रहती है और उसके बाद धीरे-धीरे उजाला होना शुरू होता है और फिर उसके बाद सूरज निकलता है, ये होता है। तो वो जो लालिमा आसमान में एक तरफ पूरब साइड की छोड़कर बाकी सब तरफ कालिमा रहेगी और पूरब साइड में लालिमा रहती है, तो वो काल होता है उषा काल। क्या कहलाता है? उषा काल। उषा काल के बाद ही आपका सूर्योदय होता है और प्रातः काल होता है। समझ में आया? सूर्योदय के साथ प्रातः काल शुरू होता है, लेकिन प्रातः काल से पहले उषा काल का समय रहता है, जिस समय आसमान में अंधेरा रहता है और पूरब साइड में लालिमा रहती है। तो उसी लालिमा के लिए कवि कहते हैं कि वो लालिमा, उषा काल भी जो वो लालिमा है वो कहाँ से लेती है? मेरी प्रियतमा के गालों की लालिमा से ही वो अपने आप को सुंदर बनाती है। मेरी जो प्रियतमा है वो इतनी सुंदर थी, उसके गाल इतने लाल थे कि उषा के समय होने वाली लालिमा भी वो मेरी प्रियतमा के गालों की लालिमा को ही ग्रहण करती थी। तो वही ना, जिसके अरुण कोपलों की मत वाली सुंदर छाया से, यानी कि उसके लाल गालों गाल इतने सुंदर थे कि अनुरागनी उषा लेती जिन निज सुहाग मधुमाया से। तो सुहाग का मतलब क्या हुआ? सिंदूर भी कैसा होता है? लाल होता है। तो वो लालिमा भी कहाँ से आ रही? उषा काल जो अपने लिए सुहाग ले रही है, अर्थात जो लालिमा ले रही है, वो मेरी प्रियतमा के लाल गालों से लेती थी। उसकी स्मृति पाथे बनी थके पंथी की पंथा की। अब यहाँ पर इसका मतलब समझिए, इसके बैकग्राउंड के पीछे भी एक छोटी सी चीज है। जब एक पथिक रास्ते में चलता है और वो थक जाता है, पंथ थक जाता है, तो वो क्या करता है? वो किसी भी पेड़, घने पेड़ की छांव में बैठकर आराम करता है, ठीक है ना। तो वही चीज इन्होंने बताया ना, थके पंथे की पंथा, यानी कि जो पथिक है, थका हुआ पथिक है, वो भी क्या है, छांव में बैठकर आराम करता है। तो अब यहाँ पर वो क्या कह रहे हैं कि मैं, मेरा जीवन भी जो है उस थके हुए पथिक के बराबर है, और मेरे जीवन में जब मैं थक जाता हूँ तो मेरे प्रियतमा की जो स्मृतियां हैं, उसकी स्मृति मतलब प्रियतमा की जो यादें हैं, वो मुझे उसी तरीके से मदद करती हैं, मेरी थकान उतारने में, मेरी उदासी उतारने में, मेरे को फ्रेश करने में मेरी प्रियतमा की वो यादें मुझे सहारा देती हैं। अर्थात मेरे जीवन का सहारा अब मेरे प्रियतमा की वो यादें ही हैं। जिस तरीके से पथिक को छाया उसको थकान मिटाती है, उसी तरीके से मेरे जीवन की थकान मिटाने का कार्य मेरी प्रियतमा की यादें करती हैं। सीवन को उधेड़ कर देखोगे क्यों मेरी कंथा की। कंथा मतलब क्या होता है जानते हो? गुदड़ी बोलते हैं जिसको। गुदड़ी क्या होता है जानते हो?
आप अगर गांव वगैरह साइड में जाओ तो बहुत सारे कपड़ों को ज्वाइंट करके एक मोटा सा गद्दा टाइप का बनाया जाता है, उसको गुदड़ी बोलते हैं, ठीक है। उसी को कंथा, कंथा मतलब समझ लो आजकल के समय के गद्दे। गद्दे तो अब कॉयर फॉर्म के आने लगे, लेकिन पहले समय में क्या होता था, कपड़ों को सिलकर बहुत सारे कपड़ों को फोल्ड करा जाता था, बहुत सारे, और इतना मोटा हो जाता था और फिर उनको सिला जाता था, तो उसे हम बोलते थे गुदड़ी। उसी का तात्पर्य होता है कंथा, ठीक है। अब वो क्या कह रहे हैं, उन्होंने अपने जीवन को क्या बोला है, कंथा अर्थात गुदड़ी। कह रहे हैं तुम लोग क्या पाओगे मेरे इस जीवन की सीवन उधेड़ का। सीवन उधेड़ना मतलब सिलाई उधेड़ना। अब मैंने क्या बोला, कपड़ों को बहुत सारे इकट्ठा करके उन्हें सिला जाता था, तो सिलने का अब, अब सिलाई को अगर हम खोल दें तो क्या होगा, वो गुदड़ी खुल जाएगी। तो वही कह रहे हैं, उन्होंने अपने जीवन को गुदड़ी कहा यानी कंथा कहा है, और कह रहे हैं कि तुम लोग क्या पाओगे सीवन उधेड़ने, यानी कि मेरे जीवन के पास्ट में जाकर, उससे तुम्हें क्या मिलेगा, मेरे जीवन के पास्ट को जानकर तुम्हें क्या मिलेगा। हम्म, तो तुम कुछ भी नहीं पाओगे क्योंकि मेरे जीवन में कुछ है ही नहीं। छोटे से जीवन की कैसे बड़ी कथाएं आज कहूं। मेरा जीवन बहुत ही छोटा है, लेकिन इसमें घटने वाली जो घटनाएं हैं वो तुम्हारे लिए बहुत ही छोटी होंगी, लेकिन मेरे लिए बहुत मायने रखती हैं। तो बड़ी कथाओं का तात्पर्य यहाँ पर उन्होंने क्या निकला है, क्योंकि जो घटनाएं उनके जीवन में घटी हैं, जरूर मान, ये मतलब नहीं है कि वो बहुत बड़ी बड़ी घटनाएं, लेकिन वो क्या है, वो बहुत महत्वपूर्ण है मेरे जीवन के लिए, इसीलिए उन्होंने उसे बड़ी कथाएं कहा है। क्यों मेरे छोटे से जीवन की इन बड़ी कथाओं यानी कि मेरे लिए महत्वपूर्ण कथाओं को मैं आज क्यों कहूँ, मैं नहीं कहना चाहता, मैं लोगों को अपने जीवन की कथाएं नहीं बताना चाहता। क्या ये अच्छा नहीं कि औरों की सुनता मैं मौन रहूं? क्या ये अच्छा नहीं है कि मैं औरों की आत्मकथा पढ़ता रहूं और मैं चुप रहूं? मैं अपनी आत्मकथा को नहीं कहना चाहता, मैं नहीं कहूंगा। सुनकर क्या तुम भला करोगे मेरी भोली आत्मकथा, यानी कि मेरी बहुत ही सीधी सादी सी जिंदगी रही, तुम क्या करोगे, मैं क्यों, क्या कर, करोगे तुम मेरी इस आत्मकथा को सुनकर। क्या है ना, मेरे जीवन में कुछ भी ऐसा नहीं है जिससे तुम प्रेरणा ले सको, आनंद ले सको, तुम्हें तो सिर्फ मजा आएगा। तो तुम मेरी आत्मकथा को जानकर क्या करोगे। अभी समय नहीं, अभी, अभी समय भी नहीं, थकी सोई है मेरी मौन व्यथा। तो वो क्या कह रहे हैं कि मैं अभी ये समय नहीं आया है कि मैं अपने पास्ट में जाकर अपनी तकलीफों को दोबारा से जगाऊं और खुद भी तकलीफ पाऊं, अभी वो समय नहीं है, मैं चुप रहना चाहता हूं, अपने जीवन के पास्ट में जाकर अपनी तकलीफों को दोबारा याद कर कर मैं जगाना नहीं चाहता हूँ, वो अभी सोई हैं, उन्हें सोने दो। ठीक है, तो एंड में वो बता देते हैं कि वो अपनी आत्मकथा को नहीं लिखना चाहते हैं, अभी वो समय उनकी आत्मकथा लिखने का नहीं आया है। ठीक है, अब इसका भावार्थ देखिए क्या है। इन पंक्तियों में कवि अपने सुंदर सपनों का उल्लेख करते हुए कहते हैं कि उनके जीवन में कुछ सुखद पल आए थे। वो सुखद पल क्या थे? उनकी प्रेयसी के साथ बिताए हुए, जिनके सहारे वे वर्तमान जीवन बिता रहे हैं। उन्होंने प्रेम के अनगिनत गिनत सपने सजोए थे, परंतु वो सपने मात्र रह गए। सपने बहुत देखे मगर वो सपने रह गए क्योंकि वो हकीकत में पूर्ण नहीं हो पाए, क्योंकि उनकी प्रेयसी उनके साथ समय तक, ज्यादा समय तक उनके साथ नहीं रही। वास्तविक जीवन में उन्हें कुछ ना मिल सका। कवि अपनी प्रेयसी के सुंदर लाल गालों का वर्णन करते हुए कहते हैं कि मानो भोर अपनी लाली उनकी प्रेयसी के गालों की लाली से प्राप्त करती है, यानी कि उनकी प्रेयसी बहुत सुंदर है और उसके लाल लाल गालों की जो लाली है वो प्रातः की लाली उसी से ग्रहण करती है। परंतु अब ऐसे रूपसी की छवि अब उनका सहारा बन के रह गई है। उनके जीवन का सहारा क्या है? अपनी उन प्रेयसी की यादें ही हैं, क्योंकि वास्तविक जीवन में वे क्षण कवि को मिलने से पहले ही छिटक कर दूर चले गए, अर्थात वो प्रेयसी जो है उनसे बहुत दूर चली गई। इसीलिए कवि कहते हैं कि मेरे जीवन की कथा को जानकर तुम क्या करोगे। अपने जीवन को वे छोटा समझकर अपनी कहानी नहीं सुनाना चाहते। वो क्या कहते हैं, मेरा जीवन बहुत छोटा है, इसलिए मैं अपने जीवन की कथा को नहीं सुनाना चाहता। इसमें कवि की सादगी और विनय का स्पष्ट प्रमाण मिलता है कि वो साफ दिखाते हैं कि उनका जीवन बहुत ही सादा सरल रहा और इसलिए सीधे सीधे वो मना कर रहे हैं कि मैं अपने जीवन की जो कथाएं हैं वो दूसरों को नहीं बताना चाहता हूँ। वे दूसरों के जीवन की कथाओं को सुनने और जानने में ही अपनी भलाई समझते हैं। बहुत सारे लोगों ने आत्मकथा लिखी है, तो वो कहते हैं कि इसमें यही भला है कि मैं दूसरे लोगों की ही आत्मकथा को पढ़ता रहूं, अभी समय नहीं है, अभी उनके जीवन की कहानी सुनाने का वक्त नहीं आया है। मेरे अतीतों को मत कुरेदो, उन्हें मौन रहने दो। वो क्या कहते हैं, मेरा जीवन अभी में, मेरे जीवन में अभी मेरे आत्मकथा लिखने का समय नहीं आया है। मेरे जीवन की जितनी तकलीफें हैं वो पास्ट में हैं, अभी वो समय नहीं है कि मैं अपनी आत्मकथा को लिखते समय अपनी उन तकलीफों को कुरेदूं। अभी वो चुपचाप मौन हैं, शांत हैं, सोई हुई हैं, उनको सोने दो। तो ये सोने दो का तात्पर्य यहाँ सीधे सीधे है कि वो अपनी आत्मकथा को अभी नहीं लिखना चाहते हैं। ठीक है, अब इसका आप सार देख लो। ठीक है, ये जो अभी हमने काव्यांश पढ़ा इसका सार।
कवि अपनी प्रेमिका की सुंदरता का बखान करते हुए कहते हैं कि उनकी प्रेमिका के लाल लाल गाल इतने सुंदर थे कि उषा भी अपनी लालिमा उन्हीं से उधार लेती थी। उनकी प्रेमिका के साथ बिताए हसीन पलों को याद करके आज कवि इस अकेले संसार में अपना जीवन व्यतीत कर रहा है। यानी कि उनका जो जीवन चल रहा है उसमें वो अपनी प्रेयसी को बहुत याद करते हैं और उनके जीवन का एकमात्र सहारा यही यादें हैं। तो क्या तुम मित्र मेरी उन यादों को देखना चाहते हो और इस प्रकार मेरी आत्मकथा पढ़कर मेरी भूली हुई यादों को फिर कुरेदना चाहते हो और मेरी यादों को चादर को तार तार करना चाहते हो? यानी कि जो मेरी यादें हैं उन्हें तुम कुरेद कर कुरेदोगे, मैं उनको दोबारा याद करूंगा। तो एक तरीके से हमारे पास में जो चीज़ें हो गई हो गई हैं, लेकिन अगर हम दोबारा उनको याद करते हैं और वो दुख भरी तकलीफ भरी है तो हमें फिर से प्रेजेंट में तकलीफ होती है। तो वही कह रहे हैं कि तुम जा फिर से अगर उनको देखोगे तो उन्हें तार तार करोगे, अर्थात उसे खोलोगे। कवि ने स्वयं को तुच्छ मनुष्य माना है और उसके अनुसार उन्होंने जीवन में ऐसा कोई कार्य नहीं किया जिससे वो खुद के बारे में बड़ी-बड़ी यश गाथाएं लिख सके, इसीलिए वे चुप रहना ही उचित समझते हैं और दूसरों की गाथाओं को सुनते हैं। यानी कि वो क्या कह रहे हैं कि मैं अभी चुप रहना चाहता हूं, मैं दूसरे लोगों की कथाओं को अभी सुनने में ज़्यादा इंटरेस्टेड हूं, मैं अपनी कथाओं को नहीं बताना चाहता हूं। कवि अपने मित्रों से कहते हैं कि तुम मेरी भोली भाली सीधी सादी आत्मकथा सुनकर भला क्या करोगे? भवे मेरे जीवन में है ही नहीं, सीधा साधा जीवन है, भोला भाला है, तुम ये सारे सुनकर क्या करोगे? उसमें तुम्हारे काम लायक कुछ भी नहीं, यानी कि मेरे जीवन में कोई ऐसा घटित नहीं हुआ जिससे तुम सुनकर कोई प्रेरणा ले सको, तुम अपने जीवन में इम्प्लीमेंट करो, मतलब मेरे जीवन में कोई भी ऐसी चीज़ें नहीं है जो सुनकर तुम्हें कुछ फायदा हो। मैंने ऐसा कोई, कोई मानवता का कार्य भी नहीं किया जिससे, जिसका वर्णन मैं कर सकूं। अब मेरे जीवन में सारे दुख शांत हो गए हैं और मुझसे अब उन्हें लिखने की इच्छा और शक्ति नहीं है। मेरे जीवन में पास में बहुत दुख रही, तकलीफें रही, बहुत छल कपट हुआ, छलावा हुआ, अब वो सब कुछ बीत चुका है। मेरा जीवन एक शांत लहर की तरह है। अब वो अभी जो मेरी तकलीफें हैं वो चुपचाप मौन हैं, शांत हैं। अब मैं उनको नहीं बताना चाहता, यानी कि अभी समय नहीं है मेरी आत्मकथा को लिखने का। तो ये रही हमारी आत्मकथ्य कविता, जिसकी हमने लाइन वाइज व्याख्या, भावार्थ और सार आपको सभी कुछ बता दिया। ठीक है, तो इस तरीके से ये पाठ यहाँ समाप्त हुआ। लेकिन ध्यान रखिए कि definitesuccess pathshala एक ऐसी पाठशाला है जहां आपको ऑनलाइन क्लासेस मिल रही हैं, लाइव क्लासेस मिल रही हैं, डेली प्रैक्टिस पेपर्स मिल रहे हैं विद आपको सोल्यूशन वीडियोस के साथ में। प्रिपेयर तो हम आपको दे रहे हैं, लेकिन उसका सोल्यूशन भी लेकर आ रहे हैं।
उसके अलावा आपको स्टडी मटेरियल भी मिलेगा, हैंड रिटन नोट्स भी मिलेंगे। तो जब इतना कुछ मिल रहा है और वो भी सिर्फ एक सब्जेक्ट नहीं, सारे सब्जेक्ट्स का, तो बहुत ज़रूरी है कि आप मन लगा कर पढ़िए, ठीक है। और आप अगर टेलीग्राम चैनल का लिंक जाना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, जल्द से जल्द टेलीग्राम चैनल को आप जो है ज्वाइन करिए। कोई भी क्वेरीज हैं तो दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सअप भी कर सकते हैं, व्हाट्सअप नंबर भी आपके सामने है। तो जल्द से जल्द definitesuccesspathshala को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए, ताकि आप तो फ़ायदा उठा ही रहे हैं, इसके साथ आपके बहुत सारे फ्रेंड्स हैं, कज़न्स हैं, वो भी फ़ायदा उठा सकें, ठीक है। तो ये जो Chapter हमने अभी आपको पढ़ाया आत्मकथ्य, ये पूरी तरीके से हमने आपको क्लियर कर दिया। लेकिन अभी इस जो Chapter के बाद जो क्वेश्चन आंसर्स दिए गए हैं, यानी कि एनसीईआरटी बुक में जो पीछे क्वेश्चंस हैं उन्हें भी हमें कराना है। तो नेक्स्ट Video में इन्हीं एनसीईआरटी क्वेश्चंस को हम आपके लिए लेकर आएंगे। तो मिलते हैं अगले Video में। Thank you for watching, bye bye.